नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रेणा शर्मा और आप देख रहे हैं दिफैक्ट इंडिया भारत के प्रधान मंत्री मोधी देश हो या विदेश जहां भी जाते हैं चर्चाओं में छा जाते हैं उनकी यात्रा के कई ऐसे मोमेंट्स होते हैं जो वाइरल जरूर होते हैं अब काशी विश्मनात कोरिडोर के उद्घाटन के दौरान की एक फोटो भी समय खुब वाइरल हो रही है खुब चर्चाओं में छाई हुई है ये फोटो इस फोटो में पीएम मोदी एक दिव्यांग लड़की के पैड़ छूते नजर आ रहे हैं उनके साथ उत्तर प्रदेश के चीफ मेंस्टर योगी अधितिनाथ भी खड़े हैं इस तस्वीर को जिसने देखा वो अपने आपको भाव खोने से रोक नहीं सका और तस्वीर को जम कर वारल भी किया गया वाट्सएप ग्रूप्स में या फिर फेस्बुक पोस्ट्स पर लेकिन यहां तक तो ठीक था अब इस तस्वीर के साथ कुछ मिसिनफॉर्मेशन जोड कर लोगों के सामने परोसा जा रहा है कहा जा रहा है कि यह दिव्यांग महीला I.S. ओफिसर आर्ती डोंग रहा है और यह काशि विश्वनात मंदिर के रिनोवेशन की चीफ आर्किटेक्ट है और खास बात यह है कि यह मिसिनफॉर्मेशन कोई और नहीं खुद भाजपा की स्पोक्सपर्सन अपने ट्वीटर अकाउंट से दे रही है शाइना एंसी के नाम से ट्वीटर अकाउंट है जिसमें लिखा है वे भाजपा की स्पोक्सपर्सन है और अकाउंट वेरिफाइड भी है इस अकाउंट से ही ट्वीट किया गया है कारिक समर्पित संकल्पित स्वेम सेवक की नम्रता का दर्शा अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें गलत क्या है तो आपको बता दें कि दिव्यांग महिला आरती डूंगरा है ही नहीं और ना ही ये आई-एस है और ना ही काशिविश्विनात मंदिर के रिनोवेशन की चीफ आ बाटती है और दिव्यांगों का होसला बढ़ाती है शिखा का भी कहना है कि पहले उन्हें विकलांग कहा जाता था लेकिन पी-एम ने उनकी दिव्यता को पहचानते हुए दिव्यांग नाम दिया यानि कि शिखा ने पी-एम की तारीफों के पुल बांदी है लेकिन अब ह बास्तान सीमो में स्पेशल सेकेटरी के पदपर है वही काशिविश्वनात कोरिडोर के चीफ आर्किटेक्ट बीमल पतेल है जिहां आरती डोंगरा वहां की चीफ आर्किटेक्ट नहीं है बीमल पतेल काशिविश्वनात कोरिडोर के चीफ आर्किटेक्ट है जो सेंट्रल प्रोजेक्ट के लिए केंद्र के सलाकार भी है खेर ये तस्वीर बहुत भावुक भी है और सुन्दर भी जो पीम मोधी ने खिचवाई हैं लेकिन किसी भी तरह की सूचना पर विश्वास करने से पहले उसकी सच्चाई पता होना बेहत जरूरी है नमस्कार